सत साहब, स्वागत है आप सभी का SUNIL RAY official में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सच की सामना करने को लेकर के। वास्तव में मानव जीवन में सच एक ऐसी चीज है जो कि सच्चे बात आप अपने माता-पिता को भी कहते हैं तो वो आपको बहुत सारे समस्या यहाँ पे पैदा कर देता है। सच्ची बात आप समाज को कहते हैं तो समाज भी आपको बहिष्कार कर देगा। यह धरती पर जब जब सच कहने की क्षमता किसी में आई है, सच कहने की, सच से रूबरू कराने की समाज को, इस देश की जब जब कोई महापुरुष जो सच से सामना करवाया है तो उन्हें इतिहास गवाह है कि उन्हें बहुत बड़ी हादसा की सामना करना पड़ा है। ऐसे ही सच की सामना के विषय में बात आता है जगत गुरु तत्वदर्शी santrampaljimaharaj को लेकर के। यह पूरे ब्रह्मांड में शास्त्र अनुकूल साधना करवाने वाले एकमात्र संत santrampaljimaharaj, जो कि आज के समय में पूर्ण परमात्मा की अवतार ही है। मेरे भाई एवं बहनों, जिनकी नाम दीक्षा लेने मात्र से और जिनकी नाम की सुमिरन करने मात्र से आज लाखों करोड़ों व्यक्ति सुखी हो रहे हैं। कैंसर की कैंसर जैसे बड़े से बड़े रोग उनके नाम मात्र लेने से ठीक हो जाते हैं। ऐसे संत पर यदि कोई उंगली उठाता है तो उनकी अनुयायियों की भावना के साथ, उनकी मानने वाले की भावना के साथ कितने बड़ी खिलवाड़ किया जा रहा है, ये बात की पुष्टि आप लगा सकते हैं। और शास्त्र में भी प्रमाण है मेरे भाई एवं बहनों, आप अपने शास्त्र को खंगालिए और देखिए। श्रीमद् भागवत गीता अध्याय नंबर 11 के श्लोक नंबर 34 और 36 में कहा गया है कि अर्जुन, तुम्हें पूर्ण मोक्ष चाहिए तो उन तत्वदर्शी संत की खोज करो, ना कि तुम मेरे शरण में रहो। गीता ज्ञानदाता अपने शरण में रहने के लिए नहीं कहता है, वो कह रहा है कि तुम्हें मोक्ष प्राप्ति करना है तो वो तत्वदर्शी संत की खोज करो और उसकी पहचान भी बताया गया है। आप अपने शास्त्र को खंगालिए और देखिए, और तब किसी के बारे में बूझने, सोच समझ के बोलने में ही मानवता की जो है बुद्धि होती है और उनकी शिष्टाचार, उनकी जो है, अ, ज्ञान की जो है विचार की जो है उनकी वो होता है।
तो 1fist india न्यूज की एंकर श्रीमान बी-, अ, bijendraswalnki जी, आपसे विनम्र निवेदन है कि आप सच से सामना कीजिए, क्योंकि बिना सच्चाई जाने, बिना अपने शास्त्र को जाने किसी को भी लालछन लगाना, और आप जो अमर ग्रंथ को, जिस ग्रंथ की पढ़ के ज्ञान गंगा और अंधश्रद्धाएं भक्ति जान, ये दोनों महाशास्त्र को जो आपने फाड़ा है दर्शकों के सामने में, इनकी परिणाम तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। और अंततः आप एक बात याद रख लीजिए, आर्य समाजी द्वारा इसी तरीके से करौंथा कांड करवा दिए थे, लेकिन आज लाखों जो आंदोलन करता था, जो करौंथा कांड में रोराबाजी किया था, भक्तों को मारा पीटा भी था, वो आज नतमस्तक होकर के बंदी छोड़ satguru rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेकर के टीवी चैनल में देखिए, बहुत सारा जो आपको परिमाण मिलेगा। और उसने कबूल भी किया है और उसने उनसे बंदी छोड़ satguru rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेकर के सौ सौ बार माफी मांगा है और हजार हजार बार कोटि कोटि दंडवत करके उनके नाम दीक्षा लेकर के अपनी मर्यादा में रहकर भक्ति कर रहा है। तो जीव से गलती होती है, अभी भी वक्त है, आप माफी मांगिए, किताब को पढ़िए एक बार और, कोई बात नहीं, आपसे गलती हो गई तो फिर से लीजिए ज्ञान गंगा और उसको अध्ययन कीजिए और santrampaljimaharaj से हाथ जोड़कर करबद्ध होकर माफी मांगकर उसे नाम दीक्षा लीजिए, तब आपको मानव जीवन सफल होगा, अन्यथा आपकी तो बहुत बड़ी भूल हो गई। ये बात को आपको आज नहीं तो कल अनुभूति अवश्य होगी, क्योंकि ये मन जो है सत्य को छुपा सकता है, दबा नहीं सकता, क्योंकि ये मन काल की है प्रतीक और ये काल आपको प्रेरित कर रहा है। इसलिए आपने महापुरुष की जो अपमान करने की चेष्टा की है, लेकिन आत्मा का वास भी आप में है। एक न एक दिन आप, मेरी दावा है कि एक न एक दिन आप हाथ जोड़कर करबद्ध होकर आप भी टीवी चैनल पे आएंगे और santrampaljimaharaj की पूर्ण परमात्मा की दर्जा आपको देना पड़ेगा।
क्योंकि वही एक पूर्ण परमात्मा है जो कि आज के समय में अरबों युवा को जान में जान ला दिया, नशा मुक्त करवा दिया। बेटी बेटा में कोई आज समान नहीं रहा, बेटी बेटा एक समान हो गया, दहेज मुक्त शादियां करवा रहे हैं मालिक, और बेटी आज के समय में समाज के ऊपर बोझ नहीं रहा, बेटी बेटा एक समान कर दिया मालिक ने। ऐसे पूर्ण परमात्मा को आपने संत भी नहीं कह रहे हैं और गलत किसान किस्म से व्याख्या और टिप्पणी करते हैं, तो आप कितने बड़े पाप की भागी हैं, ये तो आपके आत्मा जब जागृत होगा तब पता चलेगा। अभी तो आप काल की जाल में इस तरीके से फंस गए हैं कि आपके शिष्टाचार, आपकी ज्ञान पूरा हीन हो गया है और आप मानवता को भूलकर पशु समान व्यवहार कर रहे हैं। लेकिन समय है, आप पढ़िए उस ज्ञान को पूर्ण रूप से और अपने शास्त्र में प्रमाण मिलाइए। अब बात कर रहे हैं अभी इस वक्त की, तो 2012 या 10 या कितने से santrampaljimaharaj साधना चैनल पे कितने को चैलेंज किया था, आज तक क्यों नहीं आए आपको बाबा और धर्मगुरु, क्यों नहीं शास्त्रघात किए और आज कर रहे हैं? तो अभी भी वक्त है, कीजिए, करवाइए, करवाइए शास्त्रघात, रखिए एक साइड में टीवी चैनल सारा ये पूरे देश का, और एक साथ में बाबाओं को रखिए, एक साथ में satguru rampal ji maharaj जी को रखिए और शास्त्रोघात करिए, अपने शास्त्र को खंगालिए। और इस तरीके से उंगली उठाना, इस तरीके से गप शब्द बोलना, ये तो मानवता का भी परि-, परिभाषा नहीं होता है, ये तो पशु का परिभाषा होता है। तो इस तरीके से व्यवहार करना कतई आपको शोभा नहीं देता है। आप शिक्षित व्यक्ति है और अभी के युग में हर एक व्यक्ति शिक्षित है। santrampaljimaharaj के अनुयायी आज सारे विश्व में ऐसे ही नहीं हो रहा है। जो भी है वो शिक्षित व्यक्ति है, उनकी शास्त्र को पढ़ के और उनकी लिखी पुस्तक को पढ़ के अपने शास्त्र के साथ मेल करके उनसे नाम दीक्षा लेकर के भक्ति कर रहा है। ऐसे नहीं किसी की सुनी सुनाई बात पर विश्वास करके भक्ति करता है, क्योंकि परमात्मा प्राप्ति प-, करने के लिए इंसान पहाड़ों पर भी पहुंच जाता है, तो अपने शास्त्र को सौ सौ बार मेल करके उनसे नाम दीक्षा लेता है। आप भी पढ़े लिखे शिक्षित व्यक्ति है, आप भी अज्ञानी नहीं हैं, और मैं तो यही कहूंगा कि आप सबसे बड़ा अज्ञानी हैं, क्योंकि आप अपने शास्त्र के साथ उन किताबों को मेल नहीं किए और बिना मेल किए हुए गलत सलत बात बोले।
तो अंततः मैं यही निवेदन करूंगा, आप अपने शास्त्र को देखिए और उन पुस्तकों से मेल करवाइए उनकी लिखी हुई बात से। अगर सत्य है तो santrampaljimaharaj जी से नाम दीक्षा लेकर के उसी टीवी चैनल पर आप माफी मांगिए और उनसे नाम दीक्षा लेकर के अपने जीवन को धन्य बनाइए। इतना कहते हुए अंत में यही कहूँगा, हमारे गुरुजी महाराज कहते हैं, हमारे गुरुजी का नारा है कि जीव हमारी जाति है, मानव धर्म हमारा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्म नहीं कोई न्यारा। सत साहेब।